नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी का जीवन परिचय बहुत ही ईजी वे में, जिसमें कि जिससे कि आपको याद करने में बहुत ईजी जाए और क्लास ट्वेल्थ में ये hindi में पूछा जा सकता है कि मतलब जीवन परिचय में मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है कि ये पूछा जा सकता है। तो चलिए मैं बहुत ही ईजी वे में एक बार आपको याद करवाने की कोशिश करती हूँ, एक दो बार आप इसे पढ़ भी लीजिएगा। सो शुरू करते हैं। सबसे पहले इनका परिचय, डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी का परिचय। परिचय में सबसे पहले आपको इनका पूरा नाम लिखना होगा जो कि काफ़ी लंबा है, ये आपको याद करना पड़ेगा। तो इनका नाम, पूरा नाम क्या है? डॉक्टर अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम। सो मुझे पता है कि आपको याद करने में थोड़ा टफ जाने वाला है, तो इसलिए मैंने इसका एक शॉर्ट ट्रिक निकाला है जिसके थ्रू आप इसे मतलब आपको आप भूलेंगे नहीं कि यहाँ पे क्या आएगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ये इनका पूरा नाम, फिर जन्म, जन्म इनका हुआ था 15 अक्टूबर 1931 को और इनका जन्म स्थान धनुषकोडी गांव, रामेश्वरम, तमिलनाडु, ये इनका जन्म का स्थान है। तो ये आपको मैं बता दूं कि आपको आप सिर्फ रामेश्वरम तमिलनाडु भी लिख देंगे ना तो भी चलेगा, ये गांव का नाम नहीं लिखेंगे तो भी आ, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। जो बिल्कुल भी याद नहीं किए होंगे उनके लिए तो मैं ये कहूँगी कि ये मत याद कीजिएगा, कोई ज़रूरत नहीं इसे पढ़ने की, फालतू मन में मतलब दिमाग में डाउट होता है। तो आप बस इतना याद कर लीजिएगा, अ पा जयरा। अपा जयरा का फुल फॉर्म बता दूं आपको पहले तो आपको इतना तो पता ही है, डॉक्टर अवुल पाकिर, अ मतलब अवुल, पा पाकिर, जैनल जैनुलब जैनुलाब्दीन, ये जैसे जैनुलाब्दीन हो जाएगा। और उसके बाद अब्दुल कलाम तो आपको पता ही है, तो अ पा जय और रा मैंने इसलिए इसमें जोड़ दिया है क्योंकि अगर आप ये चारों याद कर लेंगे वर्ड साथ में तो रा मतलब होता है रामेश्वरम, मतलब अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम जी का जन्म कहाँ हुआ था? रामेश्वरम में। तो अपा जयरा, अपा जयरा करके आप याद कर लेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको एग्जाम में याद करने में इजी पड़ेगा। एक्चुअली मैं मैं भी ऐसे बहुत सारे ट्रिक यूज़ करती थी अपने एग्जाम में याद करने के लिए, क्योंकि ये याद नहीं होता है जल्दी से। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसमें काफ़ी टाइम चला गया। इनकी माता का नाम आसीमा, पिता का नाम जैनुलाब्दीन। राष्ट्रपति कब बने थे? 2002 से 2007। मृत्यु कब हुई थी? 27 जुलाई 2015। अब इनका एक नॉर्मल जीवन परिचय हम शुरू करेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो डिटेल आपने पहले पढ़ लिखी हैं यही आपको इसमें इंक्लूड करके इनका एक जीवन परिचय बना देना है नॉर्मल। अब्दुल कलाम जी का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को रामेश्वरम तमिलनाडु में हुआ था। आप ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि मैंने इसमें धनुषकोडी गांव नहीं यूज नहीं इंक्लूड किया है इसलिए, क्योंकि आप ऐसे भी लिख सकते हैं। आप उसे न नहीं नहीं भी लिखेंगे तो आपके नंबर नहीं कटेंगे। तो रामेश्वरम तमिलनाडु में हुआ था। वे तमिल वे तमिल मुसलमान थे। इनका पूरा नाम डॉक्टर अविल अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम है। इनके पिता का नाम जैनुलाब्दीन, था। वे एक मध्यम वर्गीय परिवार के थे। इनकी शिक्षा के लिए इन्हें स्वयं अत्यंत परिश्रम करना पड़ता था, मतलब बहुत ही कठोर परिश्रम करने के बाद इनकी ये शिक्षा ले पाते थे, मतलब ग्रहण कर पाते थे। कैसे? ये घर घर अखबार बेचकर उन पैसे इकट्ठा करते थे और उन्हीं पैसों को अपने स्कूल में फ़ीस के रूप में भरते थे, तब जाकर इनकी पढ़ाई होती थी। मतलब ये बहुत ही कठिन परिश्रम करते थे बचपन में। कलाम जी ने अपने पिता से अनुशासन, उदारता तथा ईमानदारी जैसे गुण सीखे। इनके पिता जो है इन्होंने उन्होंने इन्हें अनुशासन में रहना, उदारता के साथ जीना तथा ईमानदारी जैसे गुण सिखाए। उसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक आपका शिक्षा, क्योंकि आपको बहुत सारा लिखना होता है, इसमें से कुछ भी अगर याद ना आए तो उसे छोड़ के आगे बढ़ जाइएगा, क्योंकि याद करने का टाइम भी हमारे पास नहीं होता है। तो शिक्षा में कलाम जी की आरंभिक शिक्षा रामेश रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल से हुई थी तथा बीएससी की पढ़ाई जोसेफ कॉलेज से हुई थी इनकी। तो इतना तो आपको ये तो नॉर्मल याद करना पड़ेगा। इसके बाद इन्होंने उन्नीस सौ चौवन से सत्तावन में Madras institute of technology MIT से एरो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया था। नॉर्मल इतना आपको शिक्षा में लिख देना है। नेक्स्ट पॉइंट डालेंगे एपीजे अब्दुल कलाम जी का करियर या फिर राजनीतिक करियर या फिर इस टाइप से कुछ भी लिख सकते हैं। तो इनके करियर के बारे में हम थोड़ा बहुत लिखेंगे। एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा हासिल करने के बाद कलाम जी ने अपने करियर की शुरुआत में ही इंडियन आर्मी के लिए एक स्मॉल हेलीकॉप्टर डिज़ाइन किया। ये आपको इजीली याद हो जाएगा। उन्होंने जब अपने करियर करियर की शुरुआत की थी तो उन्होंने इंडियन आर्मी के लिए एक छोटा सा हेलीकॉप्टर डिज़ाइन किया था। ये बहुत ही बड़ी बात थी क्योंकि ज्वाइनिंग के टाइम, मतलब जैसे ही उन्होंने ज्वाइन किया था तभी तभी उन्होंने ये इंडियन आर्मी के लिए एक स्मॉल हेलीकॉप्टर डिज़ाइन किया था शुरुआत में ही। उन्नीस सौ बहत्तर में वे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन से जुड़े। उसके बाद कलाम जी को, को परियोजना महादेश महानिदेशक के रूप में भारत का पहला स्वदेशी उपग्रह एस एल वी तृतीय प्रक्षेपास्त्र बनाने का श्रेय हासिल हुआ। 1980 में उन्होंने रोहिणी उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा के निकट स्थापित किया था। इसरो लॉन्च व्हीकल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने का श्रेय भी इन्हें प्रदान किया जाता है। कलाम जी ने स्वदेशी लक्ष्य भेदी नियंत्रित प्रक्षेपास्त्र गाइडेड मिसाइल्स को डिजाइन किया। इन्होंने अग्नि तथा पृथ्वी जैसे प्रक्षेपास्त्रों को स्वदेशी तकनीक से बनाया था। इसमें आपको कुछ चीज़ें ये जैसे ये अग्नि तथा ये पृथ्वी को स्वदेशी तकनीक से बनाया था, ये वाली लाइन याद कर, कर लेनी चाहिए। कलाम जी ने स्वदेशी लक्ष्य भेदी नियंत्रित प्रक्षेपास्त्र को डिजाइन किया था, ये इतना तो आपको याद करना ही पड़ेगा। और बाकी थोड़ा बहुत ऊपर से ऐड करके अगर आपको नहीं याद हो रहा होगा तो की बात कह रही हूँ, तो इतना आपको लिखना ही पड़ेगा, तभी आपको मार्क्स पूरे मिलेंगे। अब नेक्स्ट पेज देखते हैं।
कलाम जी ने भारत के विकास स्तर को 2020 तक विज्ञान के क्षेत्र में अत्याधुनिक करने के लिए एक विशिष्ट सोच प्रदान की थी। 18 जुलाई 2002 को कलाम, कलाम जी को 90% बहुमत द्वारा भारत का राष्ट्रपति चुना गया था तथा इनका जो कार्यकाल था, इनका कार्यकाल आपको याद करना पड़ेगा, 25 जुलाई 2007 को समाप्त हो गया था। मतलब 18 जुलाई 2002, 2002 को इन्होंने ज्वाइन किया था, 2007 तक इनका चला था। तो ये भी जुलाई में ही ज्वाइन किया था, जुलाई में ही इनका ख़त्म हुआ था, 18 को ज्वाइन किया था और 25 को इनका कार्यकाल समाप्त हुआ था, 25 जुलाई 2007 को समाप्त हुआ था। तो ये आपको इनके राजनीतिक करियर करके या फिर आ, कुछ भी ऐसा लिख सकते हैं, एक पॉइंट डाल के भी आप उसमें अलग से भी लिख सकते हैं, आपका पॉइंट बढ़ जाएगा, या फिर आप इसी में भी ऐड करके लिख लेंगे इनके करियर में भी, तो भी आपको चलेगा। बस आपको ये याद रखना चाहिए, कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आप याद कर लेंगे तो पूरा जीवन परिचय इनका लिखा जाएगा। पुरस्कार और सम्मान, कलाम, इसमें मैंने बहुत कम लिखा है, मतलब जो थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप ज़्यादा याद नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे पुरस्कार और सम्मान उन्हें मिले थे, जिनको आप चाहें तो गूगल में सर्च करके भी देख सकते हैं, आपको उसमें से जो सूटेबल लगे आप वो याद कर सकते हैं। कलाम जी के उन उन्यासीवें जन्म दिवस को संयुक्त सेवेंटी नाइन वे जन्म जन्मदिन को जन्म दिवस को संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व विद्यार्थी दिवस के रूप में भी मनाया गया था। मतलब विश्व बहुत बड़ी बात होती है, विश्व विद्यार्थी दिवस के रूप में मनाया गया था। तो ये आपको याद कर, कर लेना चाहिए, बहुत ईजी पड़ेगा। फिर भारत सरकार द्वारा उन्हें 1981 में पद्म भूषण तथा 1990 में पद्म विभूषण का सम्मान प्रदान किया गया था। 1981 में पद्म भूषण और उन्नीस सौ नब्बे, इक्यासी में पद्म पद्म भूषण और नब्बे में पद्म विभूषण। ये आपको मतलब इजी पड़ेगा याद करने के लिए, इसलिए मैंने इसे इंक्लूड किया है। सम्मान प्रदान किया गया था। फिर उसके बाद उन्नीस सौ संतानवे में उन्हें भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, क्या होता है सर्वोच्च नागरिक सम्मान? भारत रत्न। तो सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न प्रदान किया गया। मतलब इसके ये इक्यासी में एक बार पद्म विभू पद्म भूषण, नब्बे में पद्म विभूषण और उन्नीस सौ संतानवे में भारत रत्न प्रदान किया गया था। इसके बाद आपको इसमें इंक्लूड अपने जो भी जीवन परिचय लिखेंगे उसमें ये ज़रूर इंक्लूड किया करना चाहिए कि उन्हें मिसाइल मैन कहा जाता था, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी बात है। भारतीय मिसाइल कार्यक्रम में अहम भूमिका निभाने के कारण उन्हें मिसाइल मैन का नाम दिया गया था, या फिर ऐसा क्या लिख सकते हैं कि उन्हें मिसाइल मैन भी कहा जाता था। तो अभी भी कहा जाता है उन्हें, उनके नाम के आगे मिसाइल मैन का यूज़, मतलब मिसाइल मैन का एक ये लगा दिया जाता है कि उन्हें मिसाइल मैन कहा जाता था। ये बहुत ही बड़ी बात है, कहा जाता है, सॉरी। तो ये आपको एक पॉइंट अपने उसमें इंक्लूड करना है, आ, मतलब उनकी आ, अलग से भी आप इसे लिख सकते हैं, इसे इसका पॉइंट आपको मिल, मतलब इसके मार्क्स ज़रूर आपको मिलेंगे। कलाम जी की किताबें, इन्होंने काफ़ी किताबें लिखी थी जिनमें से कुछ मैंने इंक्लूड किए हैं, आप कुछ और भी देख सकते हैं, अगर आपको कुछ और याद हो तो आप वो भी लिख सकते हैं। ये मैंने जो इंक्लूड किए वो मैं आपको बता देती हूँ। कलाम जी ने अपने जीवन में कई किताबें लिखी जिनमें से कुछ निम्न है। इंडिया टू थाउजेंड ट्वेंटी, ये बहुत ईजिली याद हो जाएगा। A vision for the new millennium, Mission India, ignited mind, wings of wings of fire, ये ऑटोबायोग्राफी है। माय जर्नी, इंस्पायरिंग थॉट और एडवांटेज इंडिया। तो इसमें से ये काफ़ी चीज़ें हैं जो मतलब ये बहुत इजी वाले जो है बुक्स के नाम जो है वो मैंने लिखे हैं, ये आपको इजीली याद हो जाएगा। आप एक बार ट्राई कीजिएगा, ज़रूर याद हो जाएगा। या फिर आप वैसी ही ट्रिक मतलब जो मैंने पहले बताई उसी टाइप का ये आगे का ऐड करके बना लीजिएगा ताकि आपको ईजिली याद हो जाए। एटलीस्ट फाइव तो आप लिख ही लें। उसके बाद इत्यादि लिख दिया है, मतलब बहुत सारी बुक्स है, आपको जो याद हो आप वो लिख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अब अंत में इनकी मृत्यु, डॉक्टर अब्दुल कलाम जी की मृत्यु 27 जुलाई 2015, तिरासी वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई थी, को शिलोंग मेघालय में हुई थी। तो ये आपको ये लास्ट लाइन है, ये आपको याद करनी पड़ेगी। ये शिलोंग मेघा मेघालय में 27 जुलाई 2015 को उनकी मृत्यु हुई थी, तिरा, तिरा, तिरासी वर्ष की उम्र में। सो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये जो uh, जीवन परिचय मैंने आपको बताया है वो आपको याद रहे और आप एक दो बार पढ़ें ताकि आपको याद हो जाए। मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको याद हो जाए। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, उसमें ऑल को क्लिक कर दीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियोस डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। मैं मिलूंगी आप लोगों से अपनी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care and all the best for exam. Thank you.